Radhe Radhe friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. देखिए आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनाएंगे। आप देख सकते हो ये कितनी सुंदर लग रही है। हम इसको बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। मैं, मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना बताया है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए अब हम ये ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। सबसे पहले हमने शॉर्टन के कपड़े में से एक पीस कट कर लिया है। इसकी लंबाई भी हमने साढ़े दस इंच यानी कि टेन एंड हाफ इंचेस रखी है और इसकी चौड़ाई भी हमने साढ़े दस इंच ही रखी है। इसी के साइज़ का हमने ये देखिए पेपर पेस्टिंग भी कट कर लिया है। यहाँ इसको हमें कपड़े को पलट लेना है और इसके ऊपर पेपर पेस्टिंग को रखते हुए हमें प्रेस लगा लेना है। हमने प्रेस लगाकर पेपर पेस्टिंग को कपड़े पर जॉइंट कर लिया है। देखिए पेपर पेस्टिंग लगाना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं हो तो आप इसके बिना भी ये ड्रेस बना सकते हो। अब हमें इसको बिल्कुल बीचों बीच से ऐसे फोल्ड कर लेना है और एक बार ऐसे फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर ये जो हमारी फोल्डेड वाली साइड है, यहाँ से हमें इसको मेज़र करना है। देखिए यहाँ से मेज़र करते हुए हमें फाइव इंचेस पर मार्किंग कर लेनी है। बीच में भी हमें फाइव इंचेस पर मार्किंग करनी है और कॉर्नर पे भी हमें फाइव इंचेस पर मार्किंग करनी है। अब हमें गोलाई देते हुए इन सारी मार्किंग्स को आपस में मिला लेना है। देखिए अब हम इसको इसी शेप में कट कर लेंगे। हमने देखिए इसको कट कर लिया। अब यहाँ से हमें हाफ इंचेस पर मार्किंग करनी है और इसको गोलाई देते हुए यहाँ पे कमर की कटिंग कर लेनी है। हम ये ड्रेस चार नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए बना रहे हैं, तो यहाँ से यहाँ तक का जो डायमीटर है वो हमने दस इंच रखा है और यहाँ से यहाँ तक का डायमीटर भी दस इंच ही रखा है हमने। मैं आपको मेज़र करके दिखाती हूँ। देखिए हमें यहाँ से यहाँ तक का डायमीटर दस इंच रखा है और जब हम इसको इधर से मेज़र करते हैं तो हमारा इधर से इधर तक का डायमीटर भी दस इंच ही आएगा। अगर आप बड़े लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हो तो जैसे जैसे लड्डू गोपाल जी का नंबर बढ़ता जाएगा हमें डायमीटर में एक एक इंच ऐड करते जाना है। यानी कि चार नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए हमने दस इंच का डायमीटर रखा है, तो पाँच नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए हमें ग्यारह इंच का डायमीटर रखना है। और अगर आप छोटे लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बना रहे हैं तो जैसे जैसे लड्डू गोपाल जी का नंबर घटता जाएगा हमें डायमीटर में से एक एक इंच घटाते जाना है। अब हमें यहाँ से यहाँ तक सीधे एक कट लगा लेना है। हमने देखिए सीधे एक कट लगा लिया। अब हमें यहाँ से सिलाई लगानी शुरू करनी है और यहाँ चारों तरफ से सिलाई लगाते हुए कमर के भी चारों तरफ से एक सिलाई लगा लेनी है और इसी साइज़ का हमें एक नेट का फैब्रिक भी कट कर लेना है। हमने देखिए चारों तरफ से इस पर सिलाई भी लगा ली है। इसके साथ ही साथ हमने सेम इसी साइज़ का नेट का फैब्रिक भी कट कर लिया है।
हमने फिर से वाइट कलर का नेट का फैब्रिक कट कर लिया है। इसकी लंबाई हमने 9 इंच रखी है। देखिए पहले वाला जो हमने फैब्रिक कट किया था वो हमने 10 इंच पे कट किया था, उसका डायमीटर 10 इंच था। ये हमने टोटल लंबाई 9 इंच रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो भी हमने 9 इंच ही रखी है। इसको भी हमें बिल्कुल बीचों बीच से ऐसे फोल्ड करना है और फिर एक बार ऐसे फोल्ड कर लेना है। अब हमें इसको यहाँ से मेज़र करते हुए 4 इंचेस पर मार्किंग कर लेनी है। देखिए पहले वाले पीस में हमने 5 इंचेस पर मार्किंग करी थी, इसमें हमें 4 इंचेस पर मार्किंग करनी है। बीच में भी हमें 4 इंचेस पर मार्किंग करनी है और कॉर्नर पे भी हमें 4 इंचेस पर मार्किंग करनी है। अब हमें गोलाई देते हुए इसको इसी शेप में कट कर लेना है। हमने देखिए इसको कट कर लिया है, बिल्कुल गोल शेप आया है इसका। अब हमें इसको ऐसे फोल्ड करना है। देखिए हमें नीचे वाले कपड़े से इसको 1 इंच ऊपर रखना है, हमें इसको बिल्कुल बराबर में नहीं रखना है, 1 इंच ऊपर तक फोल्ड करना है इस तरीके से। अब हमें एक बार और इसको ऐसे फोल्ड कर लेना है। देखिए हमने इसको फोल्ड कर लिया। अब जैसे हमने हाफ इंचेस पर कमर की कटिंग करी थी उसी तरीके से हमें इसमें भी हाफ इंचेस पर मार्किंग करते हुए कमर की कटिंग कर लेनी है। देखिए हम यहाँ पर हाफ इंचेस पर मार्किंग कर रहे हैं। अब हमें गोलाई देते हुए इसको मिला देना है और कमर की कटिंग कर लेनी है। हमने कमर की कटिंग कर ली। इस तरीके से हमारा दूसरा लेयर भी तैयार हो गया है। अब तीसरी लेयर तैयार करने के लिए हमने फिर से नेट के फैब्रिक में से एक पीस कट कर लिया है। इसकी लंबाई हमने 8 इंच यानी कि 8 इंचेस और इसकी चौड़ाई भी हमने 8 इंच ही रखी है। इसको भी हमें फोल्ड कर लेना है इस तरीके से और फिर एक बार हम इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। अब हमें इसको यहाँ से मेज़र करते हुए ऐसे साढ़े तीन इंचेस पर, थ्री एंड हाफ इंचेस पर मार्किंग करनी है। बीच में भी हमें थ्री एंड हाफ इंचेस पर मार्किंग करनी है और कॉर्नर पे भी हमें थ्री एंड हाफ इंचेस पर मार्किंग करनी है। अब इन सारी मार्किंग्स को हम आपस में मिला लेंगे और इसको इसी शेप में कट कर लेंगे। हमने देखिए गोलाई देते हुए इसको भी कट कर लिया है। अब हमें ऐसे फोल्ड करना है इसको भी। यहाँ से नीचे से हमें 1 इंच ऊपर तक रखना है, इस वाले फैब्रिक को बराबर नहीं करना है। अब हम इसको एक बार और ऐसे फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पर हाफ इंचेस पर मेज़र करते हुए कमर की कटिंग कर लेंगे। अब देखिए हमने ये जो दोनों पीसेस कट किए हैं इसमें भी हमें बीच में से सीधे एक कट लगाना है कमर के पास से ही। देखिए हमें ये ध्यान रखना है कि जिधर से हमारा कपड़ा छोटा है उधर से हमें कट नहीं लगाना है, जिधर से हमारा कपड़ा बड़ा है इधर से ही हमें बीच में से कट लगाना है। इन दोनों पीसेस में से आप देख सकते हैं यहाँ से छोटा है तो यहाँ से कट नहीं लगाएंगे हम, इधर की तरफ से लगाएंगे। अब हमने नेट के फैब्रिक में से कुछ पीसेस कट कर लिए हैं। इसकी लंबाई हमने 1 मीटर रखी है और इसकी चौड़ाई हमने 1 इंच रखी है। हमें देखिए सुई धागा ले लेना है और यहाँ इसके बिल्कुल बीचों बीच से इसको ऐसे टक करते जाना है।
इसी तरीके से टक करते हुए हमें ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है और ऐसे ही हमें कई सारे पीसेस बना लेने हैं। हमने देखिए बीच में सिलाई लगाते हुए इसको इकट्ठा कर लिया है। अब लास्ट में हम इसको लॉक कर देंगे। देखिए हमने इसको इकट्ठा करके जॉइंट कर लिया है। मेरे पास एक मीटर लंबा ही कपड़ा था तो इसीलिए मैंने इसको पीसेस में बनाया है। अगर आपके पास लंबा कपड़ा हो दो तीन मीटर का तो आप लंबे साइज़ में भी इसको बना सकते हो। अब हमने ये जो लेयर्स कट करी थी हमें इसको ले लेना है और यहाँ नीचे की तरफ से इसको बीचों बीच से रखते हुए, जहाँ से हमने इसमें टाँके लगाए हैं ना, हमें वहाँ से रखना है इस तरीके से और बीच में इसे सिलाई लगाते हुए नीचे की तरफ से इसे चारों तरफ से जॉइंट कर लेना है। ऐसे ही हमें ये तीनों लेयर्स में जॉइंट करना है। हमने देखिए तीनों लेयर्स पे कॉर्नर की तरफ से देखिए चारों तरफ से फ्रिल्स लगा लिए हैं। अब हमें हमारा बेस ले लेना है और ये जो पहला वाला फ्रिल था जो हमने इसी के शेप का कट किया था, देखिए इसको हमें इस तरीके से रखना है, ऐसे बिल्कुल बराबर से चारों तरफ से। फिर हमने दूसरा वाला फ्रिल रख लेना है इसके ऊपर बराबर करते हुए। अब हम इस पर तीसरा वाला फ्रिल भी लगा देंगे। देखिए इस तरीके से हमने ये तीनों फ्रिल्स को सेट कर लिया है। अब हमें यहाँ कमर पे सिलाई लगा लेनी है, जिससे कि ये जो हमने तीनों लेयर्स बनाई है ना, ये बेस में जॉइंट हो जाएगा। हमने देखिए तीनों लेयर्स लगा लिए हैं। अब ये जो हमने कमर पे सिलाई लगाई है इसको ढकने के लिए हमें फिर से ये जो नेट के फैब्रिक से हमने फ्रिल बनाया था इसको लेना है और यहाँ पर रखते हुए इस तरीके से कमर के चारों तरफ से लगा लेना है। हमने देखिए कमर पे भी फ्रिल लगा लिया। अब हमने सिल्वर कलर की डोरी के दो पीसेस ले लिए हैं। ये जो हमारी कटिंग वाली साइड है, एक पीस को हमें यहाँ रखते हुए इस पर सिलाई लगा लेनी है और दूसरे पीस को हमें कटिंग के इस साइड लगा लेना है। हमने डोरी भी लगा ली। अब आप देख सकते हो ये कितना खूबसूरत लग रहा है। अब हम लड्डू गोपाल जी के लिए चोली बनाएंगे। चोली बनाने के लिए हमने देखिए सबसे पहले बुकरम का एक पीस कट कर लिया था, उसके ऊपर हमने फैब्रिक ग्लू की हेल्प से वाइट कलर का वेलवेट का कपड़ा चिपका लिया है। इसकी लंबाई हमने पाँच इंच रखी है और इसकी चौड़ाई हमने ढाई इंच रखी है। अब हमें इसको बीच से फोल्ड कर लेना है। वेलवेट का जो कपड़ा है इसको हमें अंदर की तरफ रखना है। इस तरीके से हम इसको फोल्ड करेंगे और एक बार और फोल्ड कर लेंगे। ये जो हमारी फोल्डेड वाली साइड है यहाँ से हमें नेक की कटिंग करनी है। देखिए हमने नेक की कटिंग कर ली। हमें बहुत छोटा नेक भी कट नहीं करना है और बहुत बड़ा नेक भी कट नहीं करना। अब इधर की तरफ शोल्डर पे हमें कॉर्नर पे मार्किंग करनी है और यहाँ नीचे की तरफ से हमें पॉइंट सेवन फाइव इंचेस पर मार्किंग करनी है। देखिए इस तरीके से। अब हम यहाँ से गोलाई देते हुए ऐसे शेप बना लेंगे और इसको ये जो हमने मार्किंग की है यहाँ पर लाकर मिला लेंगे। देखिए ये कुछ इस तरीके से शेप बन जाएगा। अब हम इसको इसी शेप में कट कर लेंगे।
हमने इसको कट कर लिया। अब हमें यहाँ बीचों बीच से सीधे एक कट लगा लेना है। हमने देखिए बीचों बीच से कट कर लिया। अब हमने ये सिल्वर कलर की लेस ले ली है। इसको हमें यहाँ से रखते हुए यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक लगा लेना है। इसके साथ ही साथ हमने ये जो बीच में कट किया है हमें इसको यहाँ से रखना है और गले के चारों तरफ से लगाते हुए यहाँ तक लगा लेना है। हमने लेस लगा ली। अब हमने डोरी का एक पीस कट कर लिया है सिल्वर कलर का। इसको हमें यहाँ बीचों बीच में नीचे की तरफ रखना है और एक बार फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगाकर डोरी को जॉइंट कर लेना है। हमने देखिए डोरी भी लगा ली। अब हमने ये ब्रोच ले लिया है। ये मार्केट में इजीली मिल जाते हैं इस तरह के ब्रोच। इसको मैंने घर पर बनाया है। अगर आप इसकी वीडियो देखना चाहते हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपको इसकी वीडियो भी बनाकर दिखाऊंगी। देखिए अब यहाँ पे चोली पे हमें इसको इस तरीके से लगा लेना है, ऐसे तिरछा करते हुए। हमने देखिए चोली पर ब्रोच भी लगा लिया है। अगर आपके पास ब्रोच नहीं हो तो आप कोई भी नग या फ्लावर भी लगाकर चोली को हैवी बना सकते हो। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.